नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही काम की जानकारी देने वाला हूं जो आप सभी लोगों के लिए बहुत काम आने वाली है। दोस्तों प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए ताकि मैं जो आपको समझाना चाहता हूं, जो बताना चाहता हूं उसे आप ठीक से समझ सकें। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करिएगा ताकि हमें पता चले कि हमारी दी हुई जानकारी आपको अच्छी लग रही है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों जैसे कि आजकल सभी लोग UPI use करते हैं, UPI यानी कि unified payment interface, जैसे कि आप ये देख रहे हैं। तो या जैसे कि सभी लोग UPI यहाँ पर यूज़ करने लगे हैं और UPI को जो कि बहुत ही एक सिक्योर साधन माना जाता था पेमेंट यहाँ से वहाँ करने के लिए, जो कि डिजिटल तरीके से हम पेमेंट अपनी एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र करते हैं। और कभी मतलब काफ़ी लोग यहाँ पर जो है India में UPI को यूज़ कर रहे हैं। मैं भी UPI को यूज़ करता हूँ, लेकिन अभी हाल ही के दिनों में UPI से जुड़े बहुत सारे फ्रॉड सामने आने लगे हैं। दोस्तों फ्रॉड ऐसा कि आपको चौंक जाएंगे सुनकर। दोस्तों आपको पता भी नहीं चलता और आपके फ़ोन से पैसे गायब कर लिए जाते हैं, पैसे चुरा लिए जाते हैं। तो इसी टॉपिक पर मैंने सोचा क्यों ना हम आप सबको भी गाइड करें, आप सबको भी इस बारे में जागरूक करें और आपको थोड़ा ये बताने की कोशिश करें कि आप थोड़ा संभल कर रहिए। तो दोस्तों देखिए, इसमें दो तीन तरह के कॉल्स आपके पास आ सकती हैं। जैसे कि बहुत से लोग आपको बोलेंगे कि आपने कोई लॉटरी जीत ली है या आपको इनाम मिला है और हम आपको पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। दूसरा, आपको इस तरह के कॉल आ सकते हैं कि हम इस कंपनी से बोल रहे हैं या उस कंपनी से बोल रहे हैं और आपका इतना पैसा हमारे पास बकाया है, ये आप वापस ले लीजिए या आपकी ये पॉलिसी पूरी हो गई है, ऐसा कुछ कॉल आपके पास आ सकता है। तीसरा, आपके किसी भी दोस्त या फ्रेंड या फैमिली के नाम पर आपको कॉल किया जा सकता है कि उसने हमें पैसे दिए थे और वो कह रहे हैं कि हम आपके अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र कर दें। तो इस तरह की आपको कुछ मिली-जुली इस तरह की कॉल्स आ सकती हैं। अब कॉल्स आने पर होता क्या है, आप में से बहुत से लोग बहुत जल्दी यकीन कर जाते हैं और बहुत से लोग जो नहीं करते तो उनको भी ये यकीन दिला दिया जाता है। वो कैसे दिला दिया जाता है, तो सबसे पहले आपको कॉल करते हैं और कॉल करने के बाद आपको सारी बातें इस तरह की बोली जाती है कि ये पैसा हम आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपसे आपका कोई अकाउंट नंबर वगैरह नहीं मांगा जाता, इसलिए आप भी सोचते हैं कि हमसे तो कोई अकाउंट नंबर हमारा नहीं मांग रहा। और यहाँ पर आपको सिर्फ आपसे मांगा जाता है आपका UPI pin. तो जैसे ही आपको UPI pin के लिए बोला जाता है, आप उसको मना करते हैं कि आप UPI pin नहीं दे सकते, तो वो आपको बोलता है कि भाई हम आपको हज़ार रुपये पहले ट्रांसफ़र कर रहे हैं, हमें आपको ये आपके पैसे हैं ये वापस करने हैं, तो आप हमें अपना UPI pin दीजिए, हम आपको हज़ार रुपये अपना ट्रांसफ़र कर रहे हैं। तो आप सोचते हैं कि चलिए हज़ार रुपये ट्रांसफ़र कर रहा है, चलो देख लेते हैं कि सही बात है या नहीं। तो वो हज़ार रुपये जेन्युइनली आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देते हैं या पाँच हज़ार तक भी आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देते हैं। अब जब हज़ार या पाँच हज़ार रुपये आपके अकाउंट में आ जाते हैं तो आपको यकीन हो जाता है कि हाँ ये बंदा जेन्युइन है, इसने अकाउंट में हमारे पाँच हज़ार रुपये या हज़ार रुपये ट्रांसफ़र कर दिए हैं। अब उसके बाद वो कहते हैं कि भाई अब हम जो है वो बड़ी रकम भेज रहे हैं, इसलिए आपको एक एक्सेप्टेंस के लिए बोला जाएगा कि हाँ पैसा रिसीव करने के लिए, क्योंकि आप बड़ी रकम भेज रहे हैं, पहले छोटी रकम भेजी थी इसलिए वो आ गया, आप बड़ी रकम भेज रहे हैं तो इसलिए आपको एक्सेप्टेंस पर क्लिक करना पड़ेगा, यानी कि अपनी स्वीकृति देनी पड़ेगी। तो आपको जैसे ही वो पूछे मैसेज में तो आपको उसको क्लिक कर देना है, बस आपसे ये पूछा जाता है। लेकिन और आपको तो यकीन है क्योंकि उसने पहले ही आपके अकाउंट में हज़ार या पाँच हज़ार जो भी उसने बोले थे वो ऑलरेडी डाल चुका है, तो आपको उसके ऊपर पूरा भरोसा होता है। अब वो सेकेंड इंस्टॉलमेंट या पैसे डालने के बाद पर जैसे ही वो आपके फ़ोन में मैसेज आता है एक्सेप्टेंस का, स्वीकृति देने का, आप उसके ऊपर क्लिक कर देते हैं और क्लिक करते ही होता क्या है, आपके अकाउंट में जितना भी पैसा होता है वो पलक झपकते ही गायब हो जाता है। यही इनकी तरकीब होती है। वो एक्सेप्टेंस क्या होता है दोस्तों, पहले ये होता था कि पहले ओटीपी आता था या ओटीपी से हम, जब हमारे फ़ोन में ओटीपी आता है हम उसको वेरीफाई करते हैं, इस तरह से पेमेंट हम करते हैं। लेकिन ये सिस्टम के थ्रू जो जब UPI से जब पेमेंट होती है और जब वो सिस्टम के थ्रू पेमेंट आती है तो आपसे जो ऑप्शन पूछा जाता है वो डिमांड वहाँ से लगाते हैं कि हम इतना पैसा विड्रॉ कर रहे हैं इस UPI से, और एक्सेप्टेंस आपके पास आती है कि क्या आप उसके लिए स्वीकृति दे रहे हैं या एक्सेप्ट हैं कर रहे हैं आप इस बात को कि आप पैसा ट्रांसफ़र कर रहे हैं। तो आपको ये लगता है कि आप पैसा लेने के लिए एक्सेप्ट कर रहे हैं, लेकिन असल में बात ये होती है कि आप पैसा देने के लिए उसे एक्सेप्ट कर रहे होते हैं और एक्सेप्ट करते ही यहाँ पर आपके अकाउंट से जितना भी पैसा होता है वो सारा निकाल लिया जाता है। तो इस तरह की धोखाधड़ी बहुत ज़्यादा सुनने में आ रही है दोस्तों, तो मैंने इसीलिए सोचा क्यों ना इस टॉपिक के ऊपर भी वीडियो बनाकर आप लोगों को जागरूक किया जाए। तो अगर इस तरह की कोई भी आपके पास फ़ोन आता है या आपके परिवार वाले भी अगर क्यों ना आपको बोलें, तो आप जब तक श्योर नहीं हो रहे, सामने आमने सामने अगर बात जब तक आपकी नहीं है तो आप इन बातों पर विश्वास ना करें और UPI pin को संभल के यूज़ कीजिए। और कभी भी इस तरह से एक्सेप्टेंस अगर कोई देने की बात करता है तो उसे आप मत कीजिए, या अगर आप बिल्कुल श्योर हैं तभी उसको कीजिए, नहीं तो आपको पछताना भी पड़ सकता है। तो दोस्तों ये जानकारी हम आपके लिए लेकर आए, तो ये जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ भी इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार अच्छी मिलती रहें। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।